गंगोत्री हिमनद गंगा नदी का उद्गम स्थल है। यह भारत के उत्तराखंड राज्य के उत्तरकाशी जिले में स्थित है। भागीरथी गोमुख स्थान से 25 किमी लंबे गंगोत्री हिमनद से निकलती है। भागीरथी व अलकनंदा देव प्रयाग संगम करती है, जिसके पश्चात वह गंगा के रूप में पहचानी जाती है। शिवजी भागीरथ से प्रसन्न हुए और गंगा को धरती पर लाने में उनकी मदद करने के लिए राजी हो गए। तब ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल से गंगा की धारा छोड़ी और शिव ने अपनी जटाओं में उसे समेट लिया। कुछ दिनों बाद शिव ने अपनी एक जटा खोली और फिर गंगा का धरती पर अवतरण हुआ। जिस दिन गंगा की पहली धारा धरती पर आई, वो ज्येष्ठ शुक्ल दशमी का दिन था। भागीरथ गंगा को धरती पर कैसे लाएं? दिलीप के पुत्र भगीरथ के तप से प्रसन्न होकर गंगा ने पृथ्वी पर आना स्वीकार किया। गंगा के वेग को शिव ने अपनी जटाओं में संभाला। भगीरथ के पीछे पीछे चलकर गंगा समुद्र तक पहुंची। भागीरथ के द्वारा गंगा को पृथ्वी पर लाने के कारण यह भागीरथी कहलाई। मां गंगा को मोक्षदायिनी के रूप में जाना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि पौराणिक काल से यह मान्यता है कि गंगा में स्नान करने से सभी पापों का नाश हो जाता है और अनंत पुण्य की प्राप्ति होती है। विशेष दिन जैसे अमावस्या या पूर्णिमा तिथि के दिन गंगा जल में स्नान करने से साधक को देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। गंगा स्नान के बाद शरीर को कभी पोछे नहीं। ऐसा करने से गंगा सेवन का लाभ कम हो जाता है। इस दिन गंगा में डुबकी लगाकर नमो गंगाय विश्वरूपिण्य नारायण्य नमो नमः मंत्र का जाप करते हुए स्नान करें। इससे आपके पापों का प्रायश्चित हो जाता है। हर हर गंगे जय मां गंगे। हर हर गंगे जय मां गंगे, हर हर महादेव, हर हर महादेव बोलो गंगा मैया की जय हो।